हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ कुसुम, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं।
आज मैं bharva Lal mirch ka Achar बनाना बताऊंगी। यह अचार दाल चावल रोटी या पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। खाने का स्वाद दुगना हो जाता है। इसे आप साल दो साल के लिए स्टोर कर सकते हो, ख़राब नहीं होता है। अचार वाली मिर्च को कभी धोना नहीं चाहिए, उससे अचार ख़राब हो सकता है। कॉटन के कपड़े को पानी में डुबोकर पानी अच्छे से निचोड़ देना है। गीले कपड़े से पोंछने पर यह मिर्च अच्छे से साफ़ हो जाती है। इसके बाद दो दिन के लिए इसे धूप में फैला के सुखा लेना है। अचार के लिए लाल मिर्च फ्रेश और टाइट रहना चाहिए। यहाँ पर मैंने 100 ग्राम धनिया लिया है, 100 ग्राम सौंफ और 100 ग्राम सरसों और 200 ग्राम नमक, 50 ग्राम अजवाइन, तीन चम्मच मंगरेल। मंगरेल और मेथी दोनों चीज़ कम डालना है। और यहाँ पर चार चम्मच मेथी लिया है, 50 ग्राम जीरा और थोड़ी सी हींग डालेंगे। पैन गरम होने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर लिया। सबसे पहले धनिया डाल दिया। धनिया को एक मिनट के लिए भून लिया। फिर इसके बाद मेथी डाल देंगे। मेथी दो मिनट भून लेंगे। सौंफ, जीरा और अजवाइन को डाल दिया। पाँच से छः मिनट में सभी मसाले भुन चुके हैं। आप देख सकते हो इसमें चटकने की आवाज़ आ रही है। अब सबसे लास्ट में कलौंजी डाल देंगे। कलौंजी बहुत ही जल्दी भुन जाती है। अच्छे से मिक्स करके गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। मसाले को प्लेट में निकाल लेंगे। पाँच मिनट में यह मसाला ठंडा हो जाएगा, तब तक सरसों का पाउडर बना लेंगे। सरसों का पाउडर तैयार है। रोस्टेड मसाले को पीस लेंगे। जो लाल मिर्च जनवरी में मिलती है वो थोड़ा सा ज़्यादा तीखी होती है और जो होली के आसपास मिलती है वो कम तीखी होती है। उसमें थोड़ा सा लाल मिर्च भी डालना पड़ता है। यह सब छोटी छोटी बातें जानना बहुत ज़रूरी होता है। मसाले का पाउडर तैयार है। यहाँ पर मैंने लिया है मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। अच्छे से गर्म कर लेंगे। खटाई में डालने के लिए ऑयल गर्म हो चुका, गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। सरसों और रोस्टेड मसाले का पाउडर मिक्स कर लिया। अब इसमें एक चम्मच हींग डालेंगे। एक से डेढ़ चम्मच तक हींग डाल सकते हो। मसाले में खटाई ऐड करेंगे। लाल मिर्च के अकॉर्डिंग खटाई और मसाले एक साथ मिक्स कर सकते हो। इसमें चार कटोरी खटाई मैंने डाल दिया है। इसमें ऑलरेडी हल्का सा नमक और मसाला मिक्स किया हुआ है, जिससे यह खटाई ख़राब नहीं होती है।
जो मिर्च दिसंबर जनवरी में मिलती है वो ज़्यादा तीखी होती है, उसमें लाल मिर्च नहीं डालना पड़ता।
अभी मार्च चल रहा है तो मिर्च कम तीखी वाली आ रही है। थोड़ा सा लाल मिर्च ऐड कर दिया है इसमें।
सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक बार ऐसे ही इस खटाई को टेस्ट करके देख सकते हो। सभी इंग्रेडिएंट्स परफेक्ट मात्रा में रहता है और खटाई खाने में टेस्टी लगती है तो अचार बढ़िया बनता है।
नमक, मिर्च, मसाला, खटाई सब कुछ परफेक्ट मात्रा में है।
गरम किया सरसों का तेल ठंडा हो चुका है। ज़रूरत के हिसाब से खटाई में डाल देंगे। पूरा तेल नहीं लगेगा, थोड़ा सा तेल बच जाएगा। दोनों हाथों की हेल्प से तेल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
लाल मिर्च को दो दिन तक धूप में सुखाया है। आप देख सकते हो हल्की सी ढीली पड़ चुकी है। अब इसके डंठल को तोड़ देंगे। खटाई भी तैयार है।
इस तरह चाकू से भी हटा सकते हो। सभी डंठल को हटा के मिर्च भरने के लिए तैयार कर लिया है।
अब यहाँ पर मैंने एक पतली सी लकड़ी लिया है और इसके बीज को इस तरह से करके जितना बीज निकल जाता है खटाई में डाल देंगे।
मैं अपने तरीके से बता रही हूँ, मेरे यहाँ इसी तरीके से मिर्च का अचार बनाया जाता है। इस तरीके से अचार बनाएँगे तो अचार में जब तेल डालते हैं कभी यह खटाई निकल कर तेल में नहीं बिखरेगी।
इसे भरने के लिए घर में आप किसी फैमिली मेंबर का हेल्प ले सकते हैं। जल्दी भर के तैयार हो जाता है। यहाँ भरते समय मैंने वीडियो को फास्ट कर दिया है, जिससे कम टाइम में आपको बता सकूँ। यह मिर्च बहुत ही आराम से धीरे धीरे भरना चाहिए।
वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।
यहाँ पर मैंने डेढ़ किलो लाल मिर्च के लिए खटाई तैयार किया है। दस पंद्रह दिन में यह मिर्च खाने लायक हो जाती है।
सभी मिर्च को भर के तैयार कर लिया है। अब इसमें तेल मिलाएँगे। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करके ठंडा कर लिया है। करीब 20 मिनट के लिए रख दिया था। गर्म होने के बाद ठंडा हो चुका है। मिर्च में तेल को डाल दिया। आप ऐसा भी कर सकते हो। तेल ठंडा हो चुका है और एक एक मिर्च को उठाकर तेल में डुबोकर डिब्बे में रख सकते हो। अचार को स्टोर करने के लिए कांच या प्लास्टिक का कोई भी डिब्बा ले सकते हो। साफ और सूखा होना चाहिए। अब इसमें गरम किया हुआ तेल ठंडा करके डाल देंगे। ढक्कन के पास कपड़े से बांधकर 10 से 15 दिन के लिए डेली धूप में रखेंगे। यह अचार ख़राब नहीं होगा।
आप देख सकते हो मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से गर्म करके ठंडा कर लिया और इसमें अच्छे से फिल कर दिया है। यह अचार ख़राब नहीं होगा, इसे धूप में 10-15 दिन तक रखते रहेंगे।
यह अचार जैसे जैसे पुराना होगा इसका कलर इस तरह से डार्क हो जाएगा। ये पिछली साल का लाल मिर्च है। जैसे लाल मिर्च बनाया उसी तरह हरी मिर्च भी बना सकते हो। यहाँ पर 250 ग्राम हरी वाली मिर्च लिया है, थोड़ी सी खटाई बची हुई है और मिर्च को मैंने दो दिन तक धूप दिखा दिया है।
खटाई भर के तेल डाल के अलग रख देंगे। अभी मिर्च का अचार ख़राब नहीं होता है जल्दी। आप देख सकते हो एक हफ्ते हो चुके हैं धूप दिखाते हुए, इसका कलर थोड़ा थोड़ा डार्क होने लगा है और ये हरी वाली मिर्च है।
लाल या हरा दोनों मिर्च को हमारे यहाँ हरा मिर्च बोलते हैं। इसकी चटनी बहुत मस्त बनती है।
वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसे हरी वाली मिर्च को अलग से रखा है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।